नमस्कार, आज हम बनाएंगे vegetable pulao. ये रेसिपी vegpulao की सबसे आसान और सिंपल रेसिपी है। अगर आप इस रेसिपी को एग्जैक्टली फॉलो करेंगे तो आपका pulao परफेक्ट बनेगा और चावल बिल्कुल खिले खिले बनेंगे। शुरू करते हैं बनाना। इसके लिए हमने लिया है एक कप बासमती चावल। चावल को अच्छे से दो तीन बार पानी से धो लिया है जब तक कि इससे पूरा वाइट पानी जाके साफ़ पानी ना आ जाए। इसको हमने दो कप पानी में भिगो के तीस मिनट के लिए रखा है, यानी जितना चावल लिया उसका डबल पानी हमने लिया है और इसी पानी में हम चावल को पकाने वाले हैं। एक हमने गाजर लिया है मीडियम साइज़ का, उसको बारीक काट लिया है इस तरीके से। साथ में दो हरी मिर्चें ली हैं, थोड़े से फ्रेंच बीन्स लिए हैं, आधा कप फ्रोज़न मटर लिया है, एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची यानी कि काली इलायची ली है, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है, बारह पंद्रह काली मिर्चें ली हैं, दो टीस्पून हमने ज़ीरा लिया है और आधा हमने नींबू लिया है। अब हम pulao बनाना शुरू करते हैं। तो pulao बनाने के लिए हो सके तो आप थोड़ा चौड़ा बर्तन लें और उस बर्तन के साइज़ का आपके पास ढक्कन या प्लेट होना चाहिए। तो शुरू करते हैं। हमने यहाँ एक स्टील का बर्तन लिया है, इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून देसी घी। ये घर का बना हुआ घी है इसलिए हम ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। साथ ही में हम डालेंगे आधा टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। अगर आप इसे नॉनस्टिक बर्तन में बना रहे हैं तो घी और ऑयल की क्वांटिटी आधी कर सकते हैं और इस pulao को सिर्फ घी या सिर्फ ऑयल में भी बनाया जा सकता है। जब तक हमारा घी गर्म होता है हम तब तक इलायची को कूट लेते हैं। इससे क्या होगा कि इलायची के फ्लेवर्स अच्छे से रिलीज़ हो जाएंगे। घी में हम इलायची, दालचीनी और तेज़पत्ता डालेंगे और इन्हें थोड़ा सा भुनेंगे ताकि इनके फ्लेवर्स रिलीज़ हो जाए। और जब तक हमारा इलायची चटकने ना लगे तब तक हमें इसे भूनना है। अब हम इसमें काली मिर्च और ज़ीरा डालेंगे। तो काली मिर्च की क्वांटिटी आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें शाही ज़ीरा भी डाल सकते हैं नॉर्मल ज़ीरा के साथ। जीरा और काली मिर्च को हम अच्छे से भूनने देंगे और इनके चटकने तक हम वेट करेंगे। तब तक हरी मिर्चें काट के रख लेते हैं। हरी मिर्च भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जीरे का कलर चेंज होने लगा है और जब ज़ीरा अच्छे से भुन जाएगा तब हम इसमें सब्जियां डालेंगे। तो सबसे पहले गाजर डालेंगे। हमें वो सब्ज़ी पहले डालनी है जो हार्ड है और जिसका कुकिंग टाइम ज़्यादा है। गाजर डाल के हम इसे चलाते हुए करीबन एक मिनट तक भूनेंगे। आप इसमें अपने पसंद की कोई भी सब्ज़ी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि फूल गोभी, आलू, आप इसमें सोया चंक्स भी डाल सकते हैं, पनीर भी डाल सकते हैं। हम ये बिल्कुल बेसिक वर्जन बना रहे हैं pulao का। अब इसमें हम फ्रेंच बीन्स डाल लेंगे।
बीन्स डाल के आधे मिनट तक भूनेंगे। एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि सब्जियां हल्की सी पकनी चाहिए, लेकिन इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए। और सब्जियों को हम चलाते हुए इसलिए भून रहे हैं ताकि ये तले में ना लगे। हरी मिर्चें भी डाल लेते हैं और साथ ही में हम इसमें अभी नमक भी डाल लेंगे। तो जितना हमें pulao में नमक डालना है वो हम इसी वक्त डाल लेंगे। और नमक डालने के बाद हम एक बार इसे अच्छे से चला लेंगे और आधे मिनट तक सब्जियों को नमक के साथ पका लेंगे। अब हम इसमें पानी डाल लेते हैं। तो जैसे कि आपको बताया, हमने पहले ही चावल में नाप के पानी डाला हुआ था। जो चावल भीगे हुए पानी होते हैं उसमें एक चावल का फ्लेवर रहता है, इसलिए हम यही पानी यूज़ कर रहे हैं। अगर आप ये पानी नहीं यूज़ करना चाहते तो इस पानी को डिस्कार्ड करके आप दो कप पानी डाल सकते हैं। लेकिन पानी और चावल की क्वांटिटी जो रेशियो है वो करेक्ट होना चाहिए। जिस कप से आप चावल नाप रहे हैं उसी से आप पानी नापें। एक चावल में दो पानी डालना है, वन इस टू टू का रेशियो है चावल और पानी का। पानी डाल के हम एक बारी मिलाएंगे और इसमें अभी नमक चेक करेंगे। हमें नमक इस वक्त ही चेक करना है क्योंकि ऊपर से तो pulao में नमक डाला नहीं जा सकता। तो पानी में अगर आपको लगे नमक ठीक है, यानी कि pulao फीका बनेगा, तो पानी में नमक तेज़ होना चाहिए, तभी आपका pulao परफेक्ट टेस्ट का बनेगा। हमने एडिशनल नमक डाल दिया इसमें और अब हम इसमें चावल, मटर और नींबू डालेंगे। ये जो हम रेसिपी बना रहे हैं बिल्कुल माइल्ड रेसिपी है, तो इसको आप ऐसे भी खा सकते हैं, रायते से भी खा सकते हैं और दाल से भी खा सकते हैं। चावल डालते वक्त आपको कड़ची यूज़ नहीं करना, इन्हें बहुत ही हल्के हाथों से डालना है क्योंकि आधे घंटे के लिए चावल को हमने भिगोया था तो ग्रेन्स बहुत डेलिकेट है। तो हमें जब तक pulao हमारा पूरा बनेगा नहीं तब तक हमें इसमें कड़ची यूज़ ही नहीं करनी है। तो ये हमने चावल डाल दिया है। अब चावल को स्प्रेड करने के लिए हम बर्तन को हल्के से हिला के चावल को स्प्रेड कर देंगे। अगर आपके पास हैंडल वाला बर्तन है तो आप वही यूज़ करें, आपको इजी रहेगा। नींबू डाल लेते हैं। नींबू से टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी यूज़ कर रहे हैं इससे, लेकिन चावल का कलर बहुत अच्छा आएगा। मटर को भी फैला के डाल लेते हैं। मटर लास्ट में डालने का रीज़न ये है कि ये फ्रोज़न मटर है और इसे स्टार्टिंग में पकाने की ज़रूरत नहीं थी। इसको हम ढक देंगे और ढककर इसमें एक अच्छा उबाल आने तक हम इसे हाई फ्लेम में पकाएंगे। जैसे आपको बताया, हमें बर्तन के साइज़ का ही इसमें ढक्कन चाहिए। उबाल आ गया है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम लो कर लेंगे और एक प्लेट लगा लेंगे। प्लेट में थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और ये लिड रख देते हैं।
अभी प्लेट रखने का रीज़न ये है कि हमारे लिड में ऊपर की तरफ एक होल है जिससे कि स्टीम निकलता है, और जो प्लेट हमने रखा है वो थोड़ा सा छोटा है तो उसमें भी स्टीम रिलीज़ होगा। इस रीज़न से हमने प्लेट रखा है। अगर आपके पास बिना होल वाला लिड है या एग्जैक्ट साइज़ का प्लेट है तो आपको इस तरीके से रखने की ज़रूरत नहीं होगी। और पानी डालने का रीज़न ये है कि कहीं प्लेट की गर्मी से लिड का ग्लास चटक ना जाए। तो हमें लो में रख के इसको ढककर 10 मिनट तक पकने देना है। 10 मिनट तक लो फ्लेम में रहेगा, हमें ना बर्तन को छूना है ना ही ढक्कन को खोलना है। 10 मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और उसके बाद हम ढके ही रहने देंगे इसे और अगले 10 मिनट के लिए, ताकि अंदर का जो स्टीम है उसके सारे फ्लेवर्स चावल में इन्फ्यूज़ हो जाए। और अगर आपने अभी इसे खोल के करची डाली तो आपका चावल तले पे भी चिपकेगा। तो 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट कराएंगे, उसके बाद हम इसका ढक्कन खोलते हैं। ध्यान, अगर आप ये इस तरीके से कर रहे हैं तो ध्यान से करिए, पानी अंदर नहीं गिरना चाहिए। तो अभी आप ऊपर से ही चावल देख पा रहे होंगे, बिल्कुल खिले खिले चावल है, चिपके हुए नहीं है ग्रेन्स। अब जब आपको निकालना है तो बीच में आप बिल्कुल इसके करची ना डालें, हल्के से स्लाइस करके आप निकालें। नहीं तो दूसरा तरीका ये है, क्योंकि हमने चौड़ा बर्तन लिया है तो बर्तन के साइड में आप करची डाल के नीचे तक ले जाके इस तरीके से इसे निकालें। तो आप देख पा रहे होंगे नीचे के चावल भी चिपचिप नहीं हुए हैं, अलग-अलग ही बने हैं, चिपके हुए नहीं हैं। और ये बढ़िया सी हमारी pulao बनकर तैयार हो गई। ये रायते के साथ अच्छी लगती है, दाल मखनी के साथ अच्छी लगती है और ये एज़ it is भी खाई जा सकती है। आप भी ये vegpulao घर में बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए।